सो गाइज आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं नए चेंजेस आ गए हैं GST Portal पे। तो भाई मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा सभी लोगों से कि अपनी GSTR 3B GSTR 1 file मत करना सितंबर 2023 की बिना इस वीडियो को पूरा देखे, क्योंकि दोस्तों लेटेस्ट अपडेट आई है जीएसटी डिपार्टमेंट की तरफ से जो कि 1 अक्टूबर 2023 से एप्लीकेबल हो गई है। सो वीडियो में पूरा डिटेल में आपको समझाने जा रहा हूं, नोटिफिकेशन जो आई है हमारे पास उसके बारे में डिटेल में समझाऊंगा। साथ ही अगर आपका कुछ भी मिसमैच होता है GSTR 3B और GSTR 2B के आईटीसी के अंदर, तो उस केस में आपके ऊपर पेनल्टी, आपके ऊपर डिमांड निकाली जा सकती है। सो गाइस वीडियो हमेशा की तरह होने वाली है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए स्किप नहीं करना है, एंड तक देखना है। नमस्कार, मैं दीपक बैंसला आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। चैनल पर नए हो तो वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन उसको प्रेस करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो आप उसे मिस ना करें। और दोस्तों हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमें अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो करें, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन और हाँ टेलीग्राम पर जरूर फॉलो करें, क्योंकि टेलीग्राम पे ये जो चेंजेस मैं आज इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, जो भी GST Portal पे आए हैं, वो नोटिफिकेशन की कॉपी जो आपको मिलने वाली है वो टेलीग्राम चैनल पे जाके आप जो है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सो प्लीज ज्वाइन कर ले, सबके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, क्लिक करें और ज्वाइन करें। सो मैं आपको लेके आया हूँ सीधा GST Portal पे। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि जब हम किसी की जीएसटी रिटर्न फाइल करते हैं तो 3B के अंदर जो हमारे पास इनपुट टैक्स क्रेडिट होता है, यानी कि जो हमारे पास एलिजिबल आईटीसी हम जो लेते हैं, इनपुट टैक्स क्रेडिट जो भी लेते हैं हमारा वो टेबल नंबर 4 के अंदर मेंशन होता है, राइट। ऑल अदर आईटीसी के अंदर हमारा मेंशन होता है। अगर हमारा इन चार क्लॉजेस के अंदर नहीं आता है तो हमारा पांचवें क्लॉज के अंदर यानी कि टेबल नंबर 4 के पॉइंट नंबर 5 के अंदर हमारा सारा आईटीसी आता है। सो राइट, अब इसी को चीज को देखते हुए गवर्नमेंट ने क्या कर दिया है कि आईटीसी को जो आपका 2B के अंदर आता था, तो जिन लोगों को नहीं पता है, जिन लोगों को अपडेट्स नहीं रहती है, तो इसलिए आपसे कहता हूं कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें और आप हमारी बाकी वीडियोस भी जीएसटी सीरीज के ऊपर हमने जो बना रखी है उनको जाके देख सकते हैं, चैनल पे सारी दोस्तों अपलोडेड है। सो मैं बात कर रहा था इस इंपॉर्टेंट फैक्टर के बारे में कि अगर आप आईटीसी क्लेम कर रहे हैं, that means आपके आईटीसी जो 2B के अंदर आ रखा है, सो that means आपके सप्लायर ने आपको कोई भी माल बेचा, कोई भी सर्विस दी और आपने उसका इनवॉइस ले लिया और आपके सप्लायर ने अपनी GSTR 1 में अपलोड कर दिया। अपलोड करने के बाद वो आपकी GSTR 2B के अंदर शो होता है, राइट, एज अ बायर। तो GSTR 2B में जितना हमारा इनपुट टैक्स क्रेडिट आता था, तो ये तो सभी को पता है कि जितना आता था हम उसी के बेसिस पे अपना GSTR 3B के अंदर उसको क्लेम करते थे। जैसे यहाँ पे हमारा सारा आईटीसी आ रखा है और फिर नेट करके हम अपनी जीएसटी की लायबिलिटी पे करते थे महीने की 20 तारीख के बाद से। तो दोस्तों अभी क्या हो गया है, गवर्नमेंट ने इस डिफरेंस को जो है नोट करना चालू कर दिया है, ट्रैक करना चालू कर दिया है। मतलब जितना आईटीसी आपका GSTR 2B में आया उससे अगर आपने ज्यादा लिया या कम लिया GSTR 3B के अंदर, सो उस केस में अब आपको जो है यहाँ पे क्लैरिफिकेशन देनी पड़ सकती है, इंटरेस्ट देना पड़ सकता है, पेनल्टी देनी पड़ सकती है और हाँ साथ में आपकी जो है GSTR 1 और GSTR 3B block हो सकती है। अब आपको दोस्तों प्रैक्टिकली समझाता हूं कि क्या मैं कहना चाह रहा हूं। सो बेसिकली दोस्तों हुआ क्या है कि जब आप सर्विसेज वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे रिटर्न्स वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिटर्न कंप्लायंस का। सो रिटर्न्स कंप्लायंस पे जब मैं क्लिक करता हूं तो यहाँ पे हमारे पास आएगा अब आईटीसी मिसमैच डीआरसी 01C। इसका मतलब जिसकी मैं बात कर रहा था वीडियो में कि अगर आपका आईटीसी कुछ भी मिसमैच होता है डीआरसी 01C के अंदर यहाँ पे आपको दिखा देगा, डीआरसी 01C में आपको मेंशन कर देगा अगर आपका कुछ भी आईटीसी मिसमैच होता है। सो, दोस्तों अब ये जो नोटिफिकेशन आई है हमारी, तो मैं उसको आपको डिटेल में समझाता हूँ कि नोटिफिकेशन हमारे पास कहाँ पे है। सो गाइस आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन है हमारे पास यहाँ पे 4 अगस्त 2023 की नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन नंबर अड़तीस बटे दो हजार तेईस, जिसके अंदर हमारे पास यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि रूल 88D यहाँ पे निकाला था, रूल 88D को यहाँ पे इंसर्ट किया था बेसिकली जीएसटी डिपार्टमेंट ने, जिसके अंदर ये बोला गया है कि अगर आपके फॉर्म 3B में जितना भी आईटीसी आपने अवेल किया है वो आपका एक्सीड करता है आईटीसी जितना आपका अवेलेबल है 2B के अंदर, यानी कि जितना आपका 2B में आईटीसी आया और जितना आपका 3B में आया, तो 3B वाला आपने ज्यादा ले लिया, 2B का आपका कम था, तो उस केस के अंदर अब आपको ये जो मिसमैच की डिटेल है वो आपको जो है जीएसटीआर डीआरसी 01C के अंदर यहाँ पे शो हो जाएंगी। इसका मतलब जीएसटी डिपार्टमेंट अपने एंड से इसको जो है ट्रैक करेगा और वो अपने एंड से ही आपको ईमेल भेजेगा, अपने एंड से ही आपको बताएगा कि भाई आपने एक्सेस क्लेम कर रखा है। अगर मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल दोस्तों, तो लेट्स सपोज जैसे GSTR 3B, जैसे GSTR 2B के अंदर हमारा आईटीसी था मान लो पचास हजार, ठीक है, और आपने जीएसटी रिटर्न फाइल करते वक्त 3B के अंदर 75,000 क्लेम कर लिया, यानी कि पच्चीस हजार रुपए का एक्स्ट्रा जीएसटी आईटीसी आपने क्लेम कर लिया। सो अकॉर्डिंगली अब वहां पे आपका वो डिफरेंस जो है, यानी कि जो मिसमैच है वो आपका कहां पे शो हो जाएगा दोस्तों, वो आपका शो हो जाएगा आईटीसी मिसमैच डीआरसी 01C कॉलम के अंदर, जो मैंने बताया रिटर्न कंप्लायंस में जाके इस वाले ऑप्शन में यहाँ पे आपको जाके शो हो जाएगा डीआरसी 01C में, ठीक है। सो अब करना क्या है, अब गवर्नमेंट कहती है कि भाई ये तो हमने मिसमैच आपको बता दिया, तो जो जीएसटी डिपार्टमेंट इस चीज के ऊपर पूरी निगाह लगा के बैठा है कि पहले जो लोग क्या कर रहे थे, फालतू का एक्स्ट्रा 3B के अंदर आईटीसी क्लेम कर रहे थे, 2B से मिसमैच करके फाइल कर रहे थे, तो उस टाइम पे तो दोस्तों अभी तक नोटिस नहीं आ रहे थे, लेकिन अभी जीएसटी डिपार्टमेंट इसको पूरी तरह से ट्रैक कर रहा है, तो नोटिस आने, इंटीमेशन आने चालू हो जाएंगे। ये चीज जो एप्लीकेबल है वो 8 अक्टूबर 2023 से एप्लीकेबल हो गई है। इसका मतलब आप सितंबर की अगर अपनी जीएसटी रिटर्न भर रहे हैं दोस्तों तो ध्यान से भरें, पहले अपना कोई भी आईटीसी मिसमैच है तो उसको जरूर जाके देख लें। अब आपके मन में सवाल होगा, सर आपने ये तो बता दिया कि आईटीसी मिसमैच का इंटीमेशन हमें जीएसटी डिपार्टमेंट या तो मेल कर देगा या फिर हमारे यहाँ पे पोर्टल पे शो हो जाएगा, लेकिन ये दिखेगा कैसे, इसके अंदर क्या इंफॉर्मेशन हमें देनी है और क्या नहीं देनी है, क्या हमें कुछ रीजंस देने हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमारे पास जो ये फॉर्म जो है ये हमारा अवेलेबल है, हमारी जीएसटी की नोटिफिकेशन अड़तीस बटे दो हजार तेईस के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरा जो फॉर्म है डीआरसी जीरो डीआरसी जीरो वन सी जिसकी मैं बात कर रहा हूँ डीआरसी जीरो वन सी, इसके अंदर पूरा फॉर्म दोस्तों दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, पार्ट ए और पार्ट बी के अंदर, जिसमें आपको पूरी इंफॉर्मेशन देनी है। तो पार्ट ए तो ये कहता है कि भाई अगर आपने आईटीसी ज्यादा क्लेम करा है थ्री बी से, थ्री बी में ज्यादा क्लेम कर लिया और टू बी के मुकाबले, तो उस केस के अंदर आपको उस अमाउंट को गवर्नमेंट को पे करना है। पहली बात तो ये, अगर आपने ज्यादा क्लेम करा तो उसको पे करना है। कितना कितना पहले तो आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन देनी है इसके अंदर कि आपने जीएसटीआर टू बी में कितना ले रखा था, थ्री बी में कितना लिया है और कितना आपने एक्सेस लिया है। जैसे मैंने एग्जांपल आपको दिया था कि टू बी में पचास हजार था, थ्री बी में सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो गया, तो पच्चीस हजार का आपने एक्स्ट्रा आईटीसी ले लिया। तो उस केस में ये जो रिपोर्ट है आपकी, जो फॉर्म है डीआरसी जीरो वन सी, इसके पार्ट ए के अंदर ये इंफॉर्मेशन जाएगी। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे मेंशन है कि अगर वो आपने ज्यादा लिया है तो उसको आपको जो एक्सेस आपने लिया है उसकी आपको जो है यहाँ पे इंटरेस्ट के साथ सेक्शन फिफ्टी के हिसाब से उसको गवर्नमेंट को पे करना है, जो आपने एक्स्ट्रा सेड एक्सेस जो आपने लिया है, यानी कि you are hereby either to pay an amount equal to said excess input tax credit along with the interest payable under section fifty. वो आपको डीआरसी जीरो थ्री के थ्रू यहाँ पे पेमेंट करनी है। डीआरसी जीरो थ्री के अंदर आपको पता होगा जो हम जो, जो भी टैक्स वगैरह की पेमेंट करते हैं वो डीआरसी जीरो थ्री में पेमेंट करते हैं। सो इस केस के अंदर अगर आपने एक्सेस क्लेम करा है तो उसको डीआरसी जीरो थ्री फॉर्म के अंदर जाके आपको विद इंटरेस्ट उसकी पेमेंट करनी पड़ेगी। और साथ ही पार्ट बी के अंदर आपको यहाँ पे रीजन बताने हैं कि क्या रीजन है आपने जो है एक्सेस क्लेम कर लिया। तो पहले आप यहाँ पे बात करते हैं पार्ट बी के बारे में। तो ये तो मैंने पार्ट ए इसका समझा दिया दोस्तों। तो पार्ट बी हमारे पास यहाँ पे कहता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कि पार्ट बी के अंदर यहाँ पे आपको मेंशन करना है कि भाई आपका एक तो डीआरसी जीरो थ्री में जो आपने पेमेंट करी है वो आपको बताना है कि अगर आपने एक्सेस क्लेम कर लिया तो उसको विद इंटरेस्ट और विद जो है जो अमाउंट आपने पे करा उसको यहाँ पे सेक्शन फिफ्टी के हिसाब से इंटरेस्ट लगा के टोटल अमाउंट जो पेमेंट करी है उसको यहाँ पे शो करना है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सारे रीजन दे रखे हैं, उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है कि भाई आपका आईटीसी पुराने महीने का था, इसलिए हमारे जो है अब गुड्स और सर्विसेज हमने अब रिसीव करे तो इसलिए हमने अब आईटीसी ले लिया है, या इसके मल्टीपल रीजन है, इंपोर्ट ऑफ गुड के केस में नहीं था, या फिर आपका एसईजेड यूनिट है तो नहीं था, या फिर आपका एक यहाँ पे ऑप्शन है कि सर आईटीसी मैंने गलती से ज्यादा ले लिया, हो सकता है ना, तो गलती से ज्यादा ले लिया तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका रीजन भी दे रखा है, ITC input tax credit not availed in earlier tax period inadvertently और ड्यू टू मिस्टेक और ओमिशन, गलती की वजह से भी आप यहाँ पे रीजन दे सकते हो। तो ये दोनों चीजें दोस्तों आपको यहाँ पे डिटेल में डालनी है। पहले क्या पार्ट ए के अंदर आपको मेंशन करना है कि आपने जितना एक्स्ट्रा लिया है उसके बारे में बताना है, और साथ में डीआरसी जीरो थ्री के थ्रू वहां पे पेमेंट कर देनी है। और पार्ट बी के अंदर क्या बताना है, जितना आपने पेमेंट करी उसके बारे में इंफॉर्मेशन देनी है, कौन से हेड में आपने पेमेंट करी है, लोकल है, आईजीएसटी है, जितना भी आपको देना है, साथ में रीजन भी आपको देना है। और ये दोस्तों ध्यान रहे कि ये जो आपको रिप्लाई करना है ये सेवन डेज के अंदर करना है, यानी कि within seven within period of seven days. अगर ये इंटीमेशन जब भी आपके पास आईटीसी मिसमैच का आता है डिपार्टमेंट के द्वारा, पोर्टल पे जैसे आपको दिख जाएगा ये जो यहाँ पे मैंने आपको भी दिखाया था प्रैक्टिकली पोर्टल पे दोस्तों आपको दिख जाएगा आईटीसी मिसमैच डीआरसी 01C का। तो जब भी आपके पास यहाँ पे शो होती है कुछ भी इंफॉर्मेशन, जैसे इस केस में हमारा कुछ भी नहीं आ रहा क्योंकि ये भी एक अक्टूबर से एप्लीकेबल हुआ है, तो अगर कुछ भी होता है तो यहाँ पे शो हो जाएगा, फिर उसको आपको रिप्लाई करना पड़ेगा, पेमेंट करनी पड़ेगी, जो भी है उस इंटीमेशन का आपको जवाब देना है सात दिन के अंदर। और ये दोस्तों दोस्तों क्लियरली ये चीज इन्फॉर्म, ये जो डिटेल आपकी है ये इस नोटिफिकेशन में लिखी है कि आपको सात दिन के अंदर यहाँ जवाब देना है। और हाँ, अब आप बोलोगे कि अगर मैंने एक्सेस आईटीसी जो क्लेम करा वो नहीं पे करा या मैंने जवाब नहीं दिया, तो दोस्तों उस केस के अंदर आपको ऊपर सेक्शन 73 और 74 की प्रोविजंस के हिसाब से जीएसटी ऑफिसर डिमांड रेज कर देगा, जिसके ऊपर इंटरेस्ट लगा देगा, पेनल्टी लगा देगा और साथ ही आपकी GSTR 1 और GSTR 3B भी ब्लॉक कर सकता है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ा अपडेट है जो कि एक अक्टूबर 2023 से एप्लीकेबल हो गया है GST Portal पर, कि अगर आप जो है अपनी जीएसटीआर रिटर्न भर रहे हैं तो ध्यान रखिए कि आप पूरी तरह से मैच करके भरे, जितना भी आप आईटीसी क्लेम कर रहे हैं वो आपका जीएसटीआर टू में टू बी के अंदर जितना हो उतना ही क्लेम करें। अगर आपके पास जस्टिफिकेशन है तो मैं तो आपसे कोशिश ये करूंगा कि भाई क्यों इंतजार कर रहे हो कि आपके पास आईटीसी मिसमैच मिसमैच का इंटीमेशन है। इससे अच्छा है कि आप पूरा टू बी के अंदर जो शो हो रहा है वही आप अकॉर्डिंगली अपनी थ्री बी में आईटीसी क्लेम करके अपना जीएसटी जो है उसको अकॉर्डिंगली जमा कराएं। और अगर आपको कुछ भी कंप्लायंसेस को लेकर इशू है, जीएसटी के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम्स है, तो आप हमारी टीम से नीचे दे नंबर पे बात कर सकते हैं। तो दोस्तों इसलिए आपसे हमेशा कहता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही जो Latest updates हैं GST, income tax, personal finance की, वो आपको मिलती रहेगी। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन है उसको दबा दें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें, क्योंकि ये जो इंपॉर्टेंट अपडेट थी मैंने सोचा जल्दी आपको दे दूं, क्योंकि ये मिसमैच काफी सारे प्रोफेशनल्स, टैक्स पेयर्स, असेसीज को जो है इसका सामना करना पड़ सकता है अगर ये मिसमैच आते हैं। और इस केस में इनकम जीएसटी डिपार्टमेंट बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हो रहा है कि अगर आप आईटीसी एक्स्ट्रा क्लेम कर रहे हो। दोस्तों ये क्विक अपडेट थी जो कि एक अक्टूबर 2023 से एप्लीकेबल हो गई है।